बूर्णिंग स्टुडेंट्स आई मैं आप लोगों को आपके सेकेंड चैप्टर का कोश्चन आंसर कराने जा रही हूं जिसमें लॉंग कोश्चन है किसे बोलते हैं जैसे कि रोज आता है उसमें उनका सब क्या बोलते हैं क्योंकि यह जो प्लांट्स होते हैं इनके जो बहुत ही वोडी होते हैं और यह तरी से स्मॉल होता है लेकिन इनके स्टेम मजबूत भी हम्हार्ड होते हैं तो आप श्टेम गरीज को बता है उसको स्टेम बोलते में प्लांट्स है यह तो इस चीज पो क्लोलन ऑस है थो श्क्ला सो को प्लांट में उसे क्या बोला जाता है स्टेम बोला जाता है जिसको हिंदी में बोलते हैं तना ठीक है अब कुस्ट नमबर थर्ड है वट डज अन शीड नीड तो ग्रोव करने के लिए कौन कौन सी चीजों की जरूरत पड़ती है तो अशीड नीट्रियंस फ्रॉम दा सॉइल वाटर एयर एंड शनलाइट तो किस किस चीजों की जरूरत पड़ती है सीड को ग्रो करने के लिए सीड बोलते है वच्छों बीज को ठीक है तो बीज ग्रो कर गई प्लांट बनता है तो प्लांट को ग्रो करने के लिए किस किस चीजों की जरूरत पड़ती है नूट्रिश किसे बोलते हैं, तो the plants that grow along the ground are called creepers, जो plant ground में चारों तरफ grow करते हैं, बढ़ते हैं, फैलते हैं, यानि कि जमीन के उपर फैलते हैं, उससे क्या बोलते हैं, जैसे कि pumpkin के plants हो गए, ठीक है, उसके बाद watermelon के plants हो गए, तो उन्हें creepers बोलते हैं, what is a root, root किसे बोलते हैं, तो root बोलते हैं, जड को, जो soil में जो पार्ट होता है, ट्रीका, उससे क्या बोलते है, root बोलते हैं, तो the part of the plant which attaches into the ground is called root, जो part ground से अटेच रहता है, plant का, उससे क्या बोलते है, root बोलते है, यानि कि जड बोलते हैं, तो आप लोग का ये question answer complete होता है, ये chapter भी complete होता है, मैं इसका pick क्लिक करके आपको send कर दूँगे, आप लोग अपने book में और fair copy में note करके, Saturday को स्कूल में copy check कर आने आएंगे, okay, thank you